Welcome to SPTutorials. So friends, आज का वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कैसे D Link Router का Traffic Control किया जा सकता है। ठीक है, तो Traffic Control मीन्स मान लीजिए आपके पास एक राउटर है और आपका फ्रेंड्स आपका राउटर को शेयर करता है, ठीक है, आपका इंटरनेट को शेयर करता है और आप चाहते हैं कि आपका जो फ्रेंड्स है वो एक लिमिटेड बैंडविड्थ से यूज़ करें। ठीक है, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा सेटिंग्स करना पड़ेगा आपका राउटर में। ठीक है, तो चलिए दिखाते हैं कैसे ये सेटिंग्स करना है। तो सिंपली आप आपका कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो D Link का आईपी एड्रेस है ये आप डालिए आपका वेब, वेब एड्रेस में। यहाँ पे डालिए one nine two point one six eight point zero point one और एंटर दबा दीजिए। एंटर दबाने के बाद देखिए आपके पास जो D Link Router का वेब पेज है वो ओपन हो गया है। यहाँ पे आपको यूज़र नेम और पासवर्ड देना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई यूज़र नेम और पासवर्ड पहले से सेट नहीं हुआ है तो आपको डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम एडमिन देना पड़ेगा। उसके बाद पासवर्ड ब्लैंक छोड़ देना है, उसके बाद लॉगिन कीजिए। तो मेरा पहले से यूज़र नेम और पासवर्ड सेट किया गया था, इसलिए मैं इसी यूज़र नेम और पासवर्ड से मैं लॉगिन कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शंस है। यहाँ पे सेटअप टैब है, Wireless टैब है, एडवांस टैब है, मेंटेनेंस टैब है, स्टेटस टैब है, हेल्प टैब है। तो आपको Traffic Control के लिए आपको जाना पड़ेगा एडवांस टैब में। तो आप जाइए एडवांस टैब में। एडवांस टैब में आपको जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा Traffic Control में। ठीक है, तो Traffic Control में जाने के बाद देखिए आपको यहाँ पे Traffic Control जो ऊपर में दिखा रहा है, यहाँ पे नीचे में दिखा रहा है टोटल बैंडविड्थ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अपस्ट्रीम जो जीरो दिया हुआ है और डाउन स्ट्रीम जो दिया हुआ है, इसका मतलब है अगर आपका ये अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम जीरो सेटअप हुआ है तो आपका आईएसपी से जो भी आपका बैंडविड्थ दिया गया है वही बैंडविड्थ आप यूज़ कर पाएंगे। ठीक है, तो अगर आप कोई लिमिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एक रूल्स देना पड़ेगा। ठीक है, तो इसके लिए आपका जो भी device है, device का आईपी एड्रेस को पहले जानना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे सिंपली स्टेटस में जाइए। स्टेटस में जाने के बाद आप यहाँ पे लेफ्ट साइड पे एक्टिव क्लाइंट टेबल को देखिए। एक्टिव क्लाइंट टेबल पे जाने के बाद आप जो device का बैंडविड्थ को सेट करना चाहते हैं उसका आईपी एड्रेस को देख लीजिए, या फिर मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। जैसे ये मेरा device है, computer है, इसको मैं बैंडविड्थ सेट करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो इसका जो आईपी एड्रेस है मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आप जाइए एडवांस टैब में।
एडवांस टैब में जाने के बाद यहाँ पे लेफ़्ट साइड पे आप फिर से जाइए Traffic Control में। Traffic Control में जाने के बाद आप यहाँ पे ऐड कीजिए, एक क्यू ओ एस रूल्स दीजिए। यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सोर्स आईपी देने पड़-, पड़ेगा, जो, जो कि आपका डिवाइस का आईपी है। तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ। पेस्ट कर देने के बाद आपको ये सब भरना नहीं पड़ेगा। सबनेट मास्क, जो नेट मास्क है, डेस्टिनेशन मास्क, ये आपका देने, देने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सोर्स आईपी दे दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप फ्लोर जो है ये एक के बी में कर दे रहा हूँ। उसके बाद जो आप सेलिंग है इसको भी एक के बी कर दे रहा हूँ। और यहाँ पे डाउन फ्लोर मतलब जो डाउन स्पीड है वो भी एक के बी कर दे रहा हूँ और, और डाउन सेलिंग भी एक के बी कर दे रहा हूँ। ठीक है, तो ऐड करने से पहले मैं आपको इंटरनेट ओपन करके दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, गूगल खोल के मैं दिखा देता हूँ मेरा इंटरनेट चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जो एक के बी का स्पीड है, एक के बी का स्पीड में इंटरनेट ओपन नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए दिख-, दिखाते हैं ऐड करके। तो मैं यहाँ पे सिंपली ऐड कर दिया हूँ। देखिए ऐड कर देने के बाद मैं एक नया टैब ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैं फिर से गूगल खोल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं गूगल का वेबसाइट खोल रहा हूँ, पर ये नहीं खुलेगा। पाँच छः सेकंड बाद आपको ये दिखा देगा आपका नेटवर्क कनेक्शन सही नहीं है। ठीक है, तो उसके बाद फिर से आप इसको हटा भी सकते हैं। इसको डिलीट कर देने के बाद फिर से आप खोल के देखिए, देखिए खुल जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे इंटर मारिए खुल जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के लिए यही video. Thank you for watching, have a great day.